हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Stokes’ Law की। Stokes’ Law में हमारे पास में एक स्फेरिकल बॉडी है। ओके, आ, हमारे पास स्फेरिकल बॉडी है और ये स्फेरिकल बॉडी we velocity से वर्टिकली डाउनवर्ड मूव कर रही है, ऐसा हम कंसिडर कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर ये वेलोसिटी, आ, वी वेलोसिटी से वर्टिकली डाउनवर्ड मूव करती है तो इस पे कौन-कौन से फोर्स लगेंगे उसके बारे में हमको डिस्कस करना है। यहाँ पर इस बॉडी पर तीन फोर्स काम करेंगे। एक फोर्स होगा वर्टिकली डाउनवर्ड जो कि होगा ग्रेविटी। ग्रेविटी इस पे वर्टिकली डाउनवर्ड एक फोर्स लगाएगा, तो यहाँ पर हम एक फोर्स वर्टिकली डाउनवर्ड अप्लाई करते हैं, that is M G, और इसको हम कहेंगे इसका वेट। इसके वेट के कारण एक फोर्स वर्टिकली डाउनवर्ड लगेगा और यहाँ पर दो फोर्स वर्टिकली अपवर्ड इसके अपोजिट डायरेक्शन में लगेंगे। ओके, और एक फोर्स होगा जिसको हम कहेंगे ड्रैग, और एक फोर्स होगा अपथ्रस्ट फोर्स आर्किमिडीज प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग। तो ऊपर लगने वाले दो फोर्स होंगे और नीचे लगने वाले एक फोर्स होगा, that is gravity. तो यहाँ पर अगर हम इस ड्रैग फोर्स की बात करें, अगर हम ड्रैग की बात करें, है ना, अगर हम ड्रैग की बात करें, एफ की बात करें, तो विस्कस, अ, Stokes’ Law के अकॉर्डिंग ये जो ड्रैग फोर्स होता है ये इस स्फेरिकल बॉडी के रेडियस पे डिपेंड करता है। ये ड्रैग फोर्स वेलोसिटी पे डिपेंड करता है, drag force coefficient of viscosity पे डिपेंड करता है। ओके, ड्रैग फोर्स जो है वो रेडियस पे डिपेंड करेगा, ड्रैग यहाँ पर वेलोसिटी पे डिपेंड करेगा, ड्रैग यहाँ पर विस्कोसिटी पे डिपेंड करेगा। सबको अगर हम कंबाइन करते हैं तो हमारे पास में एक फार्मूला आता है सिक्स पाई ईटा ए वी, और इस फार्मूले को हम डिराइव भी कर सकते हैं, इसका डेरिवेशन भी अवेलेबल है और इसका डेरिवेशन देखने के लिए हम यहाँ पर, अ, डायमेंशनल फार्मूला, डायमेंशन एनालिसिस का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं। ओके, तो हमारे पास में, अ, Stokes’ Law के अकॉर्डिंग अगर ड्रैग फोर्स की बात करें, कोई बॉडी अगर किसी स्फेरिकल बॉडी अगर विस्कस, अ, मीडियम में मूव करती है तो उसके ऊपर फोर्स लगता है सिक्स पाई ईटा ए वी। यहाँ पर ए की जगह आप आर भी लिख सकते हैं, eta R V, this R is the radius. R का मतलब क्या है? Radius, radius of spherical body. V का मतलब क्या है? वेलोसिटी, और जितना ज़्यादा वेलोसिटी होगा उतना ज़्यादा, और ईटा का मतलब विस्कोसिटी, ईटा का मतलब क्या है? विस्कोसिटी। तो जितना ज़्यादा रेडियस होगा उतना ज़्यादा विस्कस फोर्स उस पर लगेगा। तो यहाँ पर हमने ये कॉन्सेप्ट देखा F is equal to six pi eta A V, और इसको हम डिराइव भी कर सकते हैं। इसके डेरिवेशन के लिए हम डायमेंशनल एनालिसिस का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं? Dimensional analysis.
ठीक है, जैसा कि Stokes’ Law के अकॉर्डिंग हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो फोर्स है, जो ड्रैग है, वो फंक्शन है रेडियस का, वो फंक्शन है वेलोसिटी का और वो फंक्शन है कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी का। ओके, तो हम इसे लिख सकते हैं F is equal to K R raise to power X, velocity raise to power Y और eta raise to power Z। हमने डायमेंशन एनालिसिस देखा है, डायमेंशन एनालिसिस में हम इसी तरीके से आ, इस फार्मूले को प्रूव करेंगे कि यहाँ पर कोई कांस्टेंट हो सकता है। अगर हम F के डायमेंशन फार्मूले को देखें तो वो होगा M L T minus two. Okay, आगे बढ़ते हैं। K एक कांस्टेंट है, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है, इसका कोई डायमेंशन फार्मूला नहीं है। R का डायमेंशन फार्मूला रेडियस है, तो L raise to power X हम लिख सकते हैं क्योंकि X उसका डायमेंशन है। यहाँ पर वेलोसिटी, वेलोसिटी का dimension formula M L L T minus one होगा, है ना। तो यहाँ पर रेस टू पावर z लिख देंगे और ईटा का डायमेंशन फार्मूला हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, M L minus one T minus one और रेस टू पावर हम z लिखेंगे। इसको थोड़ा सा और अरेंज करते हैं तो हमारे पास में M L T minus two as it is, है ना, यहाँ पर k एज it is, और अगर हम L की बात करें तो यहाँ पर <clears throat> हम यहाँ पर सबके पावर को डिफ्रेंशिएट करते हैं, हम सबके पावर को अलग-अलग कर देते हैं। तो m का पावर यहाँ पर z आया, ठीक है, m का पावर यहाँ से कितना आ रहा है, z आ रहा है। L का पावर अगर हम देखें तो x फर्स्ट टर्म से x आ रहा है, सेकंड टर्म से यहाँ पर प्लस y होगा और थर्ड टर्म से माइनस z होगा। और अगर हम t की बात करें तो यहाँ पर t का पावर कितना आ रहा है, यहाँ से माइनस y आ रहा है और यहाँ से माइनस z हमारे पास में आ रहा है। तो इन सब के डायमेंशन फार्मूले हमने लिख लिए। अब हम कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर m का, यहाँ पर जो डायमेंशन है वो वन है और इस side right hand side dimension z है, तो z equal to हमको मिला वन। ओके, हम यहाँ पर L की बात करेंगे तो L का डायमेंशन फॉर्म, जो डायमेंशन है वो right hand side y plus z, y x plus y minus z है और लेफ्ट हैंड साइड हम देखेंगे तो वहाँ पर वन है। T की बात करेंगे तो यहाँ पर हमको मिल रहा है minus y minus z is equal to minus two, है ना। तो यहाँ पर z का वैल्यू हम पुट करेंगे minus y minus one is equal to minus two, y का वैल्यू हमारे पास में वन आ रहा है। इन सब का वैल्यू इस इक्वेशन में पुट करेंगे तो यहाँ पर x, y का वैल्यू वन आया, माइनस z का वैल्यू वन और one is it is, z का वैल्यू यहाँ पर वन पुट करना है, वन से वन कैंसिल हो जाएगा, x equal to हमको वन मिलेगा। मतलब x का वैल्यू वन, y का वैल्यू वन और z का वैल्यू भी वन हमारे पास में आया। मतलब अगर हम ड्रैग की बात करेंगे तो वो होगा k आर वी जेड, सबका पावर वन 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 है, मतलब F is equal to six pi आर वी जेड होगा। यहाँ पर हम आपको एक क्वेश्चन देते हैं कि यहाँ पर के का वैल्यू सिक्स पाई आपने कैसे लिख दिया वो आपको बताना है। तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि सिक्स के का वैल्यू आपने सिक्स पाई कहाँ से फाइंड किया है। हम यहाँ पर के का वैल्यू सिक्स पाई कैसे लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने Stokes’ Law देखा और Stokes’ Law में हमने देखा कि ड्रैग जो होता है वो six pi eta A V होता है। ये फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको रट लेना है। और इसी से रिलेटेड हम और अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल्स यहाँ पर देखते हैं। Stokes’ Law से रिलेटेड हमारे पास में टर्मिनल वेलोसिटी से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया है, पर टर्मिनल वेलोसिटी हमने अभी नहीं पढ़ा है। पहले हम टर्मिनल वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट देखेंगे, उसके बाद हम इस, इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे।